हलो दोस्तों मैं मुकेश कुमार फिर से हाधिर हो अपने यूटूब चैनल टूर विद मास्टर मुकेश के साथ आज मैं आपको लेकर आया हूँ चान्दी चौक का प्रशिद गौरी संकर मंदिर आई आपको अंदर गौरी संकर भगवान के दर्शन कराते हैं श्री गौरी संकर मंदिर दिल्ली की अगर बात करें और बोले संकर की बात करें तो दिल्ली का सबसे प्रशिद्य मंदिर यही है जो कि आपके चान्दी चौक में है बिल्कुल ठीक सामने लाल किला मंदिर के बगल में ही आपको फूल मालाओं के दुकान मिल जाएगी जहांसे आप फूल माला भी खड़ी सकते हैं यहीं पे आपको अगर आपको परसाद चरहना हो तो मिठाई के दुकान भी लगी हुई है जहांसे कि आप परसाद बगल ले सकते हैं कहीं इतर उतर जाने की जरूबत नहीं सब मंदिर प्रांगन के आसपास ही आपको मिल जाएगा जो कि किसी भक्त जनों के लिए काफी आसाम रहता है आई अब हम लोग परवेश करते हैं कौरी शंकर मंदिर में सामने ही आप देख रहे हैं हमारे गौड़ी संकर महादेव सामने ही आसाम जनों जन्होत देख दीस आसाम ह्वाद रह रहे हैं हमारे रहे हैं कि आपक्री आसाम इानों कर ड़्ले दुन हां अद istiyorum झुंड़ने शीं आसाम है आपक्ने सी आपक्त जनों प्रांडे रहे हैं आपक्रत दर बंदिक मिल जत attractingKayढशने हैं हैं इसमें चांदी के अर्ग है शंकर भगवान मता परवती के साथ यहां पर मोर्ती रूप में के वावान परवती रूपाई के लिए अचाउ है के उलुचाई दूपाई शचाउ अचाई यह बंस्तो अच्चाई आा याद अ क्याता है और यह उचाई क्याता है बंबं भुले मुख्य मंदिर से निकलने के बाद कापिसारी देवी देवताओं के मुर्ती हैं आपे धन्पति भगवान मुख्यं मुख्य हुख्याँ मस्攻 Department मुख्याँ मता गंगा मता गंगा स्रिया मुना मता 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 स्री राम कंदर जी स्री लक्समां जी मता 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 इस राम कंदर जी दिस राम कंदर जी मता आप ये हमारे परंपुज्य स्री वाला जी महराज बिरंग वरी चुर्ड़ जी यहां पर सिरी बिश्णो जी भग्द धुरूग के साथ दिखलाया गया है और इस मंदिर के एक और खास्कित बता दें कि यहां पर वो पत्थर रखा हुआ है उस्री राम चंदर जी ने लंका में फूल बनाने के लिए इस्तिमाल किया गया था पत्थर जो कि पानी में तेड़ता रहता है डूपता नहीं है यह मंदिर की परिकर्मा है डूफ से मैं मंदिर के अंदर इस्तिफ पीपल का बत्वीश भी लगा हुआ है कि मंदिर के अंदर इस्तित्फ पीपल बिक्ष भी लगा हुआ है यहां पे नंदी देव, पीतल की मुर्ती बनी है नंदी देव की, और सबसे सांदार, सबसे आकरशक, सबसे भव्व, यह वद्रिश्च को दर्साया गया है, जब मा गंगा स्वर्ग से उतरी थी, उनको संकर जी अपने जटा को पुल के, अपने जटाओं में समा लिये थे, मंदिर की नकाशी भी काफी उच्च कोटी की है, मुखे मंदिर के पीछे का यह द्रिश्च है, इसमें की तरह तरह की नकाशियां की गई है, यहां से आगे पढ़ने पर, स्री राधा कृष्ण जी महराज, गय्तरी मता, मासरा सुती त्री हरी विष्णु का रूबापु देखने को मिलेगा माता लक्समी के ताथ यहां पे भगवान विष्णु साया पे लेटे हुए भगवान स्री कलकी जी मंदिर के निकास द्वार के पास आपको बारा के बारा के दर्शन करने को मिल लेंगे कौन सा जोतर लिंग कहा है श्री शोमनाथ, श्री मल्दिकार्दू, श्री महाकालेश्वर, श्री ओमकारेश्वर, श्री बैदनाथ, श्री धीमेश्वर श्री रामेश्वर, श्री नागेश्वर, स्री विश्वर, स्री तरमबकेश्वर, स्री केदारनाथ, श्री गुषमेश्वर यह हमारे 12 जोतर लिंग है और अप हम लोग बाहर आगए तो हम लोग अंगर से दर्शन करके ठीका लगवा कि हम लोग बाहर निगा चुक्त है तो दोस्तों यह हम लोग आये थे गोरी शंकर मंदिर तो दोस्तों कैसा लगा आपको मोड़ा यह वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेर और सब्क्राइब पढ़ना ना भूलें मिलते हैं फिर अगले किशी और वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत प्यस्त रहें स्वस्त रहें बस्त